दोस्तों आजकल raw whey protein के बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा की जाती है और इसे लेने की सलाह दी जाती है। तो आप सभी भी सोच रहे होंगे कि आखिर raw whey protein क्या चीज़ है, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान भी हो सकते हैं और हमें इसे यूज़ कैसे करना है, क्या हमें फ्लेवर प्रोटीन लेना चाहिए या raw whey protein जिसे अनफ्लेवर भी कहते हैं, और कौन सी ब्रांड का सबसे अच्छा raw whey protein है जिससे हमको अच्छा रिजल्ट भी मिले और हमारे पैसे बर्बाद भी ना हो। दोस्तों आप सभी को पता होगा प्रोटीन मिल्क से निकाला जाता है, दूध को पनीर या दही बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो पानी बच जाता है उसे whey प्रोटीन कहा जाता है। बाद में उसे कंपनी में माइक्रो फिल्ट्रेशन और अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के साथ तैयार किया जाता है और इसे मशीन में ही सुखाया जाता है। Whey protein प्रोसेसिंग में फालतू की चीजें जैसे कि फैट और अशुद्धियां निकाल दी जाती है और शुद्ध whey प्रोटीन हमारे पास बच जाता है। Whey प्रोटीन के थ्री टाइप्स होते हैं, पहला whey कॉन्सेंट्रेट, दूसरा whey आइसोलेट और तीसरा whey हाइड्रोलाइज। जो आप raw प्रोटीन लेते हैं या लेने के बारे में सोच रहे हैं उसे भी प्रोसेस किया जाता है, सिर्फ उसमें से फ्लेवर ऐड नहीं किया जाता है, जिसे अनफ्लेवर या raw whey protein भी कहते हैं। रो प्रो raw whey protein के अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम और whey प्रोटीन ब्लेंड ऐड किया जाता है। दोस्तों whey प्रोटीन ब्लेंड में whey प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट और whey प्रोटीन आइसोलेट का इस्तेमाल किया जाता है। हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया है, अगर आप प्रोटीन लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको ऐसा ब्रांड चूज करना है जिसके अंदर प्रोटीन का परसेंटेज मिनिमम अस्सी होना चाहिए और मेन सोर्सेज आपको प्रोटीन मिल्क से होना चाहिए, न कि सोए का इस्तेमाल किया होना चाहिए, और हमेशा ब्लेंड प्रोटीन का इस्तेमाल ही आपको करना चाहिए। चलिए बात करते हैं कौन सी ब्रांड का सबसे अच्छा raw whey protein आता है और जिससे आपको अच्छा रिजल्ट मिले और आपके पैसे भी खर्च नहीं होंगे ज़्यादा। और अन अनफ्लेवर प्रोटीन अगर आपको अच्छा नहीं लगता है तो उसे फ्लेवर बनाने के लिए क्या आपको ऐड करना है, हम वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे। दोस्तों हमने यहाँ पर थ्री ब्रांड लिया है जिसका अनफ्लेवर whey प्रोटीन काफी अच्छा है और आपको अच्छे प्राइस में भी मिलेगा। दोस्तों पहला जो ब्रांड है वो है zenith nutrition, दूसरा जो ब्रांड है दोस्तों वो एज it is nutrition और तीसरा ब्रांड है abbzorb nutrition. दोस्तों पहले बात करते हैं zenith nutrition के बारे में। Zenith nutrition made in India brand है। इनका जो raw whey protein है उसके अंदर अस्सी परसेंट प्रोटीन की मात्रा है दोस्तों, और ये इनका जो raw whey protein का इस्तेमाल किया है ये मेड इन यू एस ए का raw whey protein का इस्तेमाल किया है। पैकिंग वगैरह हालांकि इंडिया में करते हैं। वहीं इसके raw whey protein के अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम का यूज किया है। वन के जी अनफ्लेवर whey protein की प्राइस के बारे में बात करें तो आपको ग्यारह सौ में पड़ेगा। वहीं सर्विंग की बात करें तो आपको वन केजी के अंदर तैंतीस सर्विंग और वन स्कूप की साइज के बारे में बात करें दोस्तों तो तीस ग्राम का स्कूप का साइज है, जिसमें से आपको चौबीस ग्राम प्रोटीन मिलता है और साथ ही साथ आपको पाँच पॉइंट चार ग्राम आपको बी सी डबल ए मिलता है। प्रोटीन की परसेंटेज के बारे में बात करें तो काफी अच्छा है, तीस ग्राम में से आपको चौबीस ग्राम मिलता है जो कि अस्सी परसेंट हो रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों दूसरा ब्रांड जो है asitis nutrition. दोस्तों asitis nutrition भी मेड इन इंडिया है का प्रोडक्ट है। हालांकि उन्होंने अपना जो raw whey का इस्तेमाल किया है वो यू एस ए का किया है, वहां से इंपोर्ट किया हुआ। वहीं इसके प्राइस के बारे में बात करें तो वन केजी की जो प्राइस है वो आपको ग्यारह सौ पैंतीस में पड़ेगी आपको, जिसके अंदर तैंतीस सर्विंग है। वहीं वन स्कूप की साइज के बारे में बात करेंगे दोस्तों तो तीस ग्राम है और इससे प्रोटीन की परसेंटेज के बारे में बात करें तो आपको तीस ग्राम में चौबीस ग्राम प्रोटीन का आपको मिलता है। वहीं पाँच पॉइंट चार ग्राम बी सी डबल ए मिलता है। प्रोटीन की परसेंटेज के बारे में बात करें तो अस्सी ग्राम अस्सी परसेंट आपको मिलता है। अभी बात करते हैं दूसरा दोस्तों abbzorb nutrition के बारे में और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे तीनों में से आपके लिए बेस्ट कौन सा रहेगा और कौन सा आपको अच्छा रिजल्ट देगा। दोस्तों abbzorb nutrition भी मेड इन इंडिया ब्रांड है। वहीं इनकी बात करें तो इन्होंने भी यू एस ए से इंपोर्ट किया हुआ है। इनका जो raw whey है यू एस ए से इस्तेमाल किया है। तीनों कंपनियों ने मेड इन यू एस ए का रो इस्तेमाल किया, हालांकि पैकिंग वगैरह यहाँ इंडिया में ही होती है। वहीं बात करते हैं इस कंपनी को स्टार्ट हुए लगभग दो साल जितना हो गया है। abbzorb nutrition की one K G unflavoured raw whey protein की प्राइस के बारे में बात करेंगे तो आपको ग्यारह सौ सत्तर रुपया में आपको ये वन वन केजी का प्राइस मैं बता रहा हूं आपको, जिसके अंदर थर्टी कंटेनर यानी थर्टी सर्विंग है कंटेनर के अंदर। वहीं सर्विंग साइज के बारे में बात करेंगे दोस्तों तो सर्विंग साइज इनका तैंतीस ग्राम है और आपको जिसके अंदर प्रोटीन छब्बीस पॉइंट चार ग्राम मिलता है। हालांकि यहाँ पे जो सर्विंग साइज है तैंतीस ग्राम है, बाकी के दो प्रोटीन में हमने पहले देखा था उन वहां पे सर्विंग साइज तीस ग्राम का था, यहाँ पे तैंतीस ग्राम का है, लेकिन प्रोटीन यहाँ पे छब्बीस पॉइंट चार ग्राम है, वहां पर चौबीस ग्राम था। प्रोटीन की परसेंटेज के बारे में बात करें तो आपको क्या करना है दोस्तों, छब्बीस पॉइंट चार gram multiply by hundred divide by thirty three gram करेंगे तो आपको अस्सी परसेंट प्रोटीन मिलता है। वहीं बात करेंगे बी सी डबल ई के, तो बी सी डबल ई आपको दोस्तों यहाँ पे पाँच पॉइंट छह चार ग्राम आपको बी सी डबल ई मिलता है। लेकिन अच्छे यहाँ पे यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पे इन्होंने ग्लूटामिन भी ऐड किया है। पाँच पॉइंट चार पॉइंट पाँच छह ग्राम यहाँ पे ग्लूटामिन का इस्तेमाल किया। वहीं बात करेंगे आपको तीनों ब्रांड में से कौन सा लेना है। दोस्तों आपको तीनों ब्रांड रिकमेंड करूंगा, हालांकि आप अपने बजट के हिसाब से ले सकते हैं और तीनों ब्रांड में मेड इन यू एस ए का रो यूज किया हुआ है। प्रोटीन का परसेंटेज भी तीनों में सेम है, अस्सी परसेंटेज आपको प्रोटीन मिलता है। हालांकि आप अपने बजट के हिसाब से जिसका प्राइस थोड़ा कम हो उस कंपनी का आप परचेस कर सकते हैं। दिवाली जैसे कि ब्लैक फ्राइडे या कभी फेस्टिवल वगैरह आता है उस टाइम पे आप अपना स्टॉक कर सकते हैं, क्योंकि उस टाइम पे ये कंपनियां जो है डिस्काउंट ऑफर करती है, उस टाइम से आप परचेस कर सकते हैं, चाहे आप फ्लिपकार्ट से, अमेजोन से, नहीं तो आप डायरेक्टली कंपनी की साइट पर से भी ऑर्डर कर सकते हैं। अब बात करेंगे रिजल्ट की। तीनों प्रोडक्ट का रिजल्ट सेम है। हालांकि मुझे abbzorb nutrition की मिक्सिबिलिटी भी काफी अच्छी लगी है और यहां पर abbzorb nutrition के अंदर आपको ग्लूटामिन भी मिलता है। हालांकि दो प्रोटीन के अंदर zenith nutrition और asitis nutrition के अंदर ग्लूटामिन नहीं था, यहां पे ग्लूटामिन भी है और आप सभी को पता है ग्लूटामिन का काम होता है रिकवरी करने का। तो दोस्तों ये प्रोडक्ट भी काफी अच्छा, हालांकि मुझे इसकी मिक्सिबिलिटी भी काफी अच्छी लगी। अगर आपको अनफ्लेवर या raw प्रोटीन अच्छा नहीं लगता है तो आपको टेस्ट लाने के लिए चाहे आप हनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोको पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, रसना का इस्तेमाल कर सकते हैं फ्लेवर लाने के लिए, क्योंकि raw whey का प्राइस काफी सस्ता होता है फ्लेवर के कंपैरिजन में। अगर आपका बजट टाइट है तो आपको अनफ्लेवर ही रिकमेंड करूंगा। अगर आप अनफ्लेवर भी परचेस नहीं कर सकते तो एग वाइट सबसे अच्छा सोर्स है दोस्तों आपके प्रोटीन के लिए। आप अपनी डाइट में पांच से छह एग वाइट का इस्तेमाल करिए अगर आप प्रोटीन नहीं ले सकते। दोस्तों कैसी लगी हमारी यह जानकारी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। और अगर आपने हमारा चैनल Six Pack Milestone को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसी तरह हेल्पफुल इंफॉर्मेशन वीडियो पाने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।